नमस्कार दोस्तों, हॉलीवुड सेलिब्रिटीज Johnny Depp और amber heard के बीच में चला कोर्ट ट्रायल शायद से दुनिया का सबसे पॉपुलर कोर्ट ट्रायल था। हैरानी की बात यह है कि यह कोई क्रिमिनल ट्रायल नहीं था जिससे कि लोगों की जिंदगी में कुछ असर पड़ता हो, लेकिन फिर भी दुनिया भर के लोगों को इतना ज्यादा इंटरेस्ट था इन सेलिब्रिटीज की पर्सनल लाइफ में। इस ट्रायल के दौरान फैन बेसिस डेवलप हुए, I support Johnny Depp, I support Amber Heard. कहीं पर कहा गया कि औरतों के खिलाफ इनजस्टिस हो रहा है, कहीं पर नारे लगे मेन ठूके कि कैसे आदमियों को फंसाया जाता है इन झूठे केसेस में। आइए आज के वीडियो में जानते हैं कि एक्चुअली में हुआ क्या और हमारी सोसाइटी के बारे में ये क्या दर्शाता है।
I'm curious if you could expand a little bit on the Amber Heard Johnny Depp verdict.
I'm here because I stand with Amber Heard.
What did Miss Heard say about the defecation in Mr. Depp's bed?
What have you lost as a result of Ms. Heard making these allegations against you?
Nothing less than everything.
Johnny Depp को आप सब लोग जानते ही होंगे, एक पॉपुलर हॉलीवुड एक्टर है, अपनी फिल्मों में अजीबोगरीब कैरेक्टर्स के लिए जाने जाते हैं। इनका सबसे फेमस कैरेक्टर रहा था Pirates of the Caribbean film में जैक स्पैरो का। दूसरी तरफ amber heard भी एक हॉलीवुड एक्टर है, लेकिन उतनी पॉपुलर नहीं है Johnny Depp जितनी। कुछ फेमस फिल्में जिसमें इन्होंने रोल प्ले किया है वो है Justice League, Aquaman, Never Back Down, Drive Angry, the Rum Diary. Johnny Depp और amber heard एक दूसरे से द रम डायरी फिल्म के सेट्स पर मिले थे साल 2009 में। एम्बर ने कोर्ट फाइलिंग में बताया कि इन्होंने साल 2012 में डेट करना शुरू किया था। यह वही साल था जब Johnny Depp ने अपना सेपरेशन अनाउंस किया सिंगर वेनेसा पैराडिस के साथ। जॉनी और वेनेसा के दो बच्चे थे साथ में, लिली रोज और जॉन क्रिस्टोफर। इसी टाइम के अराउंड एम्बर ने भी अपने पुराने पार्टनर से स्प्लिट अप किया और साल 2014 में Johnny Depp और amber heard की एंगेजमेंट हुई। अगले साल 2015 में इन दोनों की शादी हुई, लेकिन शादी को डेढ़ साल भी नहीं हुए थे कि मई 2016 में एम्बर ने डिवोर्स के लिए फाइल कर दिया। कोर्ट ने जब इन दोनों को डिवोर्स दिया तो कोर्ट ने Johnny Depp के खिलाफ एक रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर भी दिया। रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर का मतलब Johnny Depp amber heard को कांटेक्ट नहीं कर सकते, उनसे मिल नहीं सकते। आप पूछोगे कि कोर्ट ने ऑर्डर क्यों दिया? क्योंकि amber heard ने कंप्लेन करी थी कि Johnny Depp उनके खिलाफ फिजिकली अब्यूजिव थे, वो ड्रग्स और अल्कोहल के नशे में उन्हें मारते पीटते थे। उन्होंने एक ऐसे इंसिडेंट का एग्जाम्पल दिया जब जॉनी ने उनके ऊपर अपना फोन फेंका और वो उनके मुंह पर जाकर लगा और उनके मुंह पर चोट लग गई। लेकिन एक पुलिस के स्पोक्स पर्सन ने पीपल मैगजीन को बताया कि जब पुलिस के ऑफिसर्स ने इस क्लेम को इन्वेस्टिगेट किया तो उन्हें इसका कोई एविडेंस नहीं मिला। Johnny Depp ने भी इन सारी एक्यूजिशंस को डिनाई किया। जॉनी के लॉयर्स का कहना था कि एम्बर यहां पर एक्चुअली में झूठे आरोप लगाकर डिवोर्स की सेटलमेंट करना चाह रही है ताकि और पैसे मिल सके उसे अब्यूज के नाम पर। अगस्त 2016 में जॉनी और एम्बर ने कोर्ट के बाहर ही एक आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट कर ली, जिसके अनुसार एम्बर को सात मिलियन डॉलर्स मिल गए। अखबार में रिपोर्ट किया गया कि एम्बर ने इन सात मिलियन डॉलर्स में से आधे पैसे को डोनेट कर दिया है लॉस एंजलिस में एक बच्चों के हॉस्पिटल के लिए, और बाकी आधे पैसे को डोनेट कर दिया है अमेरिकन सिविल लिबर्टीज यूनियन को, जो औरतों के खिलाफ वायलेंस को प्रिवेंट करते हैं। इसी दौरान जॉनी और एम्बर ने एक जॉइंट स्टेटमेंट रिलीज करी है कहते हुए कि सब चंगा सी, हमारे बीच में जो भी प्रॉब्लम्स थी हमने एक दूसरे से बात करके सुलझा ली है। Our relationship was intensely passionate and at times volatile but always bound by love. There was never any intent of physical और इमोशनल हार्म। इसके बाद जनवरी 2017 में इनका डिवोर्स फाइनलाइज हो गया। इस डिवोर्स की फाइलिंग में एक नॉन डिस्पैरेजमेंट क्लॉज भी इंसर्ट किया गया था, जिसका मतलब था कि दोनों में से कोई भी दूसरे के खिलाफ पब्लिकली कुछ बुरा नहीं बोल सकता। अब हमारी कहानी यहां पर खत्म हो जाती, बाहर की दुनिया को चिंता करने की कोई जरूरत नहीं थी। ये एक आम डिवोर्स था दो सेलिब्रिटीज के बीच में, जो भी सेटलमेंट करना था इन्होंने अपने आप में कर लिया। कहानी का दी एंड। बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। दिसंबर 2018 में यह इशू फिर से उठ गया जब amber heard ने वॉशिंगटन पोस्ट में एक आर्टिकल लिखा। इन्होंने लिखा कि ये एक पब्लिक फिगर बन चुकी हैं डोमेस्टिक अब्यूज को रिप्रेजेंट करने वाली, और जब इन्होंने अपने खिलाफ हो रहे अत्याचार के खिलाफ आवाज उठाई थी तो इन्हें बहुत से लोगों का गुस्सा सहना पड़ा था। अब इस आर्टिकल में इन्होंने कहीं भी johnny depp का नाम मेंशन नहीं किया था, लेकिन फिर भी लॉजिकली ये चीज बड़ी ऑब्वियस थी क्योंकि इनकी सिर्फ एक ही शादी हुई थी, वो johnny depp के साथ थी। तो कोई भी आर्टिकल पढ़ने वाला समझ सकता था कि ये यहां पर किसकी तरफ इशारा करने लग रही है। अब इसे एक आर्टिकल को लेकर johnny depp ने amber heard के खिलाफ 50 मिलियन डॉलर का डिफेमेशन केस कर दिया। जॉनी ने कहा कि एक्चुअली में एम्बर कोई विक्टिम नहीं है यहां पर डोमेस्टिक अब्यूज की, बल्कि वो ही है जो इनके खिलाफ डोमेस्टिक अब्यूज करने लग रही थी। यह हुआ साल 2019 में। इसके रिस्पॉन्स में एम्बर ने कोर्ट में फाइलिंग करी इस डिफेमेशन केस को डिसमिस करने के लिए। इन्होंने बहुत से एग्जाम्पल्स दिए कि कैसे इन्हें अब्यूज किया गया था। फॉर एग्जाम्पल मई 2014 में इन्होंने कहा कि एक प्राइवेट जेट में जा रहे थे जब जॉनी बहुत ज्यादा शराब पी रखे थे, उनके ऊपर चीजें फेंकने लग गए थे, ये इन्हें वर्बली अब्यूज किया गया, इन्हें लात मारी और फिर वो बेहोश हो गए बाथरूम में। इन्होंने ये भी कहा कि johnny depp को ये इंसिडेंट्स याद नहीं होंगे क्योंकि वो इतने नशे में थे, लेकिन फिर भी ये johnny depp के साथ टिकी रही क्योंकि ये उनसे प्यार करती थी और इन्हें यकीन था कि वो बदल जाएंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। इनके अकॉर्डिंग तीन और ऐसे सिमिलर इंसिडेंट्स हुए, मार्च 2015, दिसंबर 2015 और मई 2016 में। कई सारी एलिगेशंस लगाई गई, बहुत से क्लेम्स किए गए कि कैसे जॉनी ने उन्हें मुक्का मारा, उनके बाल खींचे, उन्हें मारने की धमकी दी, उनके मुंह के ऊपर सेलफोन फेंका, कभी खून से कुछ मैसेज लिखा दीवारों पर, ऐसी ऐसी चीजें थी। उन्होंने कहा कि उनके हाथों और पैरों पर अभी भी खरोंच के निशान मिलेंगे, स्कार्स मिलेंगे। जॉनी ने इसके रिस्पॉन्स में अपनी कुछ ऐसी फोटोज दिखाई जिसमें उनके चेहरे पर चोट लगी हुई थी क्योंकि एम्बर ने अलेजेडली उन पर हमला किया था। अब कुछ ठोस सबूत के तौर पर जनवरी 2020 में डेली मेल यूके अखबार ने कुछ phone call recordings publicly release करी। इन रिकॉर्डिंग्स में आप सुन सकते हैं कि कैसे एम्बर कह रही हैं कि वो जॉनी के ऊपर पेन्स, पॉट्स फेंकने लग रही हैं, और एक और इंस्टेंस में वो कह रही हैं कि वो प्रॉमिस नहीं कर सकती कि वो, कि वो फिर से ऐसे फिजिकली वायलेंट नहीं होंगे।
And I'm just gonna sit there and try and Jellify my brain.
I can't promise you that I'll be perfect. I can't promise you I won't get physical again. God, I sometimes get so mad, I lose it.
2018 में एक दूसरा कोई ब्रिटिश अखबार था द सन नाम से। इस अखबार ने 2018 में एक आर्टिकल पब्लिश किया था जिसमें Johnny Depp को अ वाइफ बीटर करके रेफर किया गया था कि Johnny Depp एक ऐसे आदमी हैं जो अपनी पत्नियों को मारते हैं। तो इसको लेकर जॉनी ने एक्चुअली में इस अखबार के पब्लिशर और एग्जीक्यूटिव एडिटर पर केस किया। इस केस का ट्रायल शुरू हुआ जुलाई 2020 में। इस केस में जॉनी की जो एक्स वाइफ्स थी वेनेसा पैराडिस और विनोना राइडर, ये दोनों भी आई केस में अपनी स्टेटमेंट्स देने के लिए और जॉनी की डिफेंस में स्टेटमेंट्स दी। इन्होंने कहा कि इन दोनों ने जॉनी से शादी करी थी लेकिन जॉनी ने कभी भी किसी को मारा पीटा नहीं। इनके अकॉर्डिंग जॉनी कभी भी वायलेंट नहीं थे, कभी भी अब्यूजिव नहीं थे। अब इसके बाद हमारी कहानी में एंट्री होती है इलॉन मस्क की। सही सुना आपने, हैरान मत होइए, इलॉन मस्क भी इस कहानी में इन्वॉल्व है। जॉनी के लॉयर्स ने लंदन में हाई कोर्ट में कहा कि एक्चुअली में एम्बर के दो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स हुए थे। पहला टेस्ला के सीईओ इलॉन मस्क के साथ और दूसरा एक्टर जेम्स फ्रैंको के साथ, जॉनी के साथ रहते रहते। अब द सन अखबार की वाइफ बीटर वाले केस की अगर बात करें तो इस केस में एक्चुअली में द सन अखबार के जो लॉयर्स थे उन्होंने 14 अलग अलग इंस्टेंसेस दिखाए प्रूफ के तौर पर कि क्यों जस्टिफाइड था Johnny Depp को एक वाइफ बीटर करके पुकारना। और इन्हें रेफर करते हुए यूके के जो जज थे उन्होंने Johnny Depp के खिलाफ रूलिंग दी। उन्होंने कहा कि इस अखबार ने कुछ भी गलत नहीं किया Johnny Depp को वाइफ बीटर कह के। कोर्ट की जजमेंट को लेकर जॉनी के लॉयर्स काफी नाराज थे। उनका कहना था कि एक्चुअली में कोर्ट ने सिर्फ एम्बर की एलिगेशंस पर यकीन किया है, लेकिन police records, medical testimonies, medical practitioners और बाकी और विटनेसेस ने जो कहा था उस पर ज्यादा यकीन नहीं किया। इसी रीजन से वो कोर्ट की इस जजमेंट को अपील करेंगे। जॉनी के लॉयर्स ने कहा उनके खिलाफ एक फेयर ट्रायल नहीं हुआ है और अब वो नया एविडेंस प्रेजेंट कर रहे हैं कि कैसे amber heard ने वो सात मिलियन डॉलर्स को लेकर भी झूठ बोला था। एम्बर ने कहा था कि उसने वो सात मिलियन डॉलर्स को डोनेट कर दिया है अलग-अलग चैरिटीज में, लेकिन एक्चुअली में उसने ऐसा नहीं किया है। लेकिन कोर्ट ने एक बार नहीं बल्कि दो बार जॉनी की अपील को लेने से मना कर दिया। हमारी कहानी में अगला बड़ा मोड़ आता है जनवरी 2021 में, जब amber heard Johnny Depp पर काउंटर केस कर देती हैं 100 मिलियन डॉलर्स का। जॉनी के जो लॉयर थे एडम वॉल्डमैन, उन्होंने एक्चुअली में कहा था कि एम्बर के जो एलिगेशंस है डोमेस्टिक अब्यूज के वो फेक हैं, फर्जी हैं और झूठे हैं। तो सिर्फ इसी बेसिस पर एम्बर ने एक काउंटर केस कर दिया Johnny Depp के ऊपर। जज ने भी इस केस को एक्सेप्ट कर लिया ये कहते हुए कि आज के टाइम में ये मीटू के केसेस काफी सुनने को मिल रहे हैं। ये जो मूवमेंट चल रही है और जो सोशल क्लाइमेट है इसमें एम्बर की रेपुटेशन को खराब करना इस तरीके से सही नहीं होगा। और अगर एम्बर को झूठा बुलाया जा रहा है यहां पर डोमेस्टिक अब्यूज कहने के लिए, और अगर ये चीज गलत है तो ये सही नहीं होगा। इसलिए एम्बर के काउंटर डिफेमेशन केस को एक्सेप्ट कर लिया कोर्ट में। इसका ट्रायल शुरू हुआ अप्रैल 2022 में। एम्बर के लॉयर्स ने कहा कि वॉशिंगटन पोस्ट में जो एम्बर ने आर्टिकल लिखा था वो फ्रीडम ऑफ स्पीच था, वो एक्चुअली में डोमेस्टिक अब्यूज के इशू पर आर्टिकल लिखा गया था, Johnny Depp की रिलेशनशिप पर आर्टिकल नहीं लिखा गया था। एम्बर के लॉयर्स ने कहा कि एम्बर एक्चुअली में अगर Johnny Depp की रिलेशनशिप पर कुछ आर्टिकल लिखना चाहती तो यहां पर बहुत सारे पन्ने भरे जा सकते थे और फिर वो आर्टिकल बहुत बहुत अलग दिखता। दूसरी तरफ जॉनी के लॉयर ने आर्ग्यू किया कि यहां पर ये झूठे आरोप लगाकर अपने पर्सनल बेनिफिट के लिए उन्होंने Johnny Depp की रेपुटेशन खराब करी है। इन एक्यूजिशंस की वजह से Johnny Depp का करियर खराब हुआ है। जो फिल्में उन्हें मिलती वो अब नहीं मिल पा रही। जिन प्रोड्यूसर्स के साथ Johnny Depp के अच्छे रिलेशंस थे वो रिलेशंस खराब हो गए इन एक्यूजिशंस की वजह से। और जॉनी ने कोर्ट में कहा कि आज तक उन्होंने किसी औरत पर हाथ नहीं उठाया है।
But never did I myself reach the point of um, striking Miss Heard in any way, nor have I ever struck uh, um, any woman um, in my life.
Johnny ने फिर डिटेल में बताया कि उनके अकॉर्डिंग एक्चुअली में हुआ क्या था इनकी रिलेशनशिप में। इन्हें बार-बार कहा जाता था कि ये गलत है, कांस्टेंट झगड़े होते थे और कई बार ये झगड़े वायलेंस में बदल जाते थे। एक ऐसे इंस्टेंस में एम्बर ने एक्चुअली में जॉनी के मुंह पर एक ग्लास फेंका था वाइन का। उन्हें अचानक से कभी भी गुस्सा आने लग जाता था और कॉन्स्टेंटली ये जो अटैक्स हो रहे थे जॉनी के खिलाफ उसकी वजह से ज्यादा आकर्षित हो गए जॉनी शराब और ड्रग्स को लेकर। जॉनी ने कहा कि एक्चुअली में इन्होंने एम्बर की काफी मदद करी थी इनके करियर में, जैसे कि ये वार्नर ब्रोस को रीच आउट किए थे ताकि उन्हें एक्वामैन फिल्म में रोल दिला सके। रिस्पॉन्स में एम्बर के लॉयर्स ने बार-बार दोहराया कि कैसे जॉनी थे जो एक्चुअली में फिजिकली अब्यूजिव थे। अपने एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर के रिस्पॉन्स में इन्होंने कहा कि जेम्स फ्रैंको जो एक्टर थे वो एक्चुअली में इनके बगल में ही रहते थे और एक रात जब इनका झगड़ा हुआ था Johnny Depp के साथ वो इनके घर पर आए थे इनसे मिलने। वो एक दोस्त थे जो साइड में बगल वाले घर में रहते थे। दूसरी तरफ इलॉन मस्क वाले इंसिडेंट को लेकर इन्होंने कहा कि मेट गाला जो इवेंट हुआ था वहां पर वो वेट करती रह रही थी Johnny Depp का, जॉनी आए नहीं तो वहां पर वो इलॉन मस्क से मिल ली। उसके बाद उन्होंने बात करी और वो अच्छे दोस्त बन गए। और जॉनी के डिवोर्स के बाद एक्चुअली में वो इलॉन मस्क के साथ डेट करने लग गई। अब इस पूरे ट्रायल के दौरान बहुत से विटनेसेस थे, तो अलग-अलग टेस्टिमनीज दी गई इन अलग-अलग विटनेसेस के द्वारा। एक इसका एग्जाम्पल है एक्चुअली में Johnny Depp और amber heard के पुराने मैरिज काउंसलर। उन्होंने कोर्ट में आकर कहा कि एक्चुअली में ये दोनों ही एक दूसरे के खिलाफ अब्यूजिव थे, ये दोनों पार्टिसिपेट कर रहे थे म्यूचुअल अब्यूज में विद एस्केलेटिंग वायलेंस। जॉनी के फॉर्मर एजेंट ट्रेसी जेकब्स ने टेस्टिफाई करके कोर्ट में कहा कि एक्चुअली में जॉनी के एंगर मैनेजमेंट इश्यूज थे। एक और इंस्टेंस में एक former clinical psychologist doctor Shannon Curry, इन्होंने कहा कि amber heard को एक्चुअली में बॉर्डर लाइन पर्सनैलिटी डिसऑर्डर है और हिस्ट्रियोनिक पर्सनैलिटी डिसऑर्डर भी। इन्हीं डिसऑर्डर्स की वजह से वो एक्चुअली में काफी वायलेंट हो जाती हैं, स्पेशली अपने रोमांटिक पार्टनर्स के साथ, और अजीबोगरीब कहानियां बनाने लगती हैं। शैनन करी के अकॉर्डिंग amber heard जैसे लोग एक्चुअली में बहुत अटेंशन सीकिंग होते हैं और ये ब्लेम हमेशा दूसरों पे डालते हैं और कई बार अपने आप को विक्टिम समझने लगते हैं। एक टेस्टिमनी यहां पर एसीएलयू ने भी दी थी, वही ऑर्गेनाइजेशन जिसको एलिजिडली amber heard ने डोनेट किया था अपने जो सात मिलियन डॉलर थे उसमें से आधा पैसा 3.5 मिलियन डॉलर्स एसीएलयू को डोनेट किया था। तो कोर्ट में आकर एसीएलयू ने बताया कि एक्चुअली में amber heard ने इतने पैसे डोनेट नहीं किए। इन्होंने कहा था कि एम्बर ने प्लेज किया है कि अगले 10 सालों में वो 3.5 मिलियन डॉलर्स डोनेट करेंगी, लेकिन उन्होंने सिर्फ 1.3 मिलियन डॉलर्स डोनेट किए हैं और दिसंबर 2018 के बाद से कोई पेमेंट्स नहीं आई है। और सबसे इंटरेस्टिंग चीज, ये 1.3 मिलियन डॉलर्स भी एक्चुअली में चार इंस्टॉलमेंट्स में पे किए गए थे, जिनमें से एक्चुअली में सिर्फ एक इंस्टॉलमेंट 350,000 डॉलर्स की खुद amber heard से आई थी अगस्त 2016 में। यानी सिर्फ इतने ही पैसे amber heard ने खुद से डोनेट किए थे। बाकी के जो पैसे थे वो किसने डोनेट किए थे? वो डोनेट किए गए थे डोनर एडवाइज्ड फंड्स के द्वारा और इलॉन मस्क के द्वारा। सिमिलर सी कहानी सुनने को मिली उस बच्चों के हॉस्पिटल से जिसे अपेरेंटली बाकी 3.5 मिलियन डॉलर्स डोनेट किए गए थे। इन एलिगेशंस के रिस्पॉन्स में amber heard का यह कहना था।
Well, at least $500,000 that was donated to the ACLU in your name wasn't paid by you, right?
Uh, I believe Elon made a donation in my honor on one, one of the years.
Yeah, and it didn't come out of your $7 million divorce settlement, right?
No, nor did it count towards my pledge.
And at least $500,000 that was donated to the Children's Hospital of Los Angeles in your name wasn't paid by you either.
Right, those were made at the same time.
And it didn't come out of your $7 million divorce settlement.
Nor did it count to my 3.5 obligation.
Those $500,000 payments came from your new boyfriend, Elon Musk, right?
Uh, he, I don't know if he was a new boyfriend at the time.
तो ये पूरे केस का ट्रायल छह हफ्तों तक चलता रहा। ये एक पब्लिक हियरिंग थी तो हर कोई देख सकता था कि एक्चुअली में कोर्ट में क्या कहा जा रहा था किसके द्वारा। ये वीडियोस ऑनलाइन सर्कुलेट होते थे, लोग अपने कमेंट्स देते थे, अपनी जजमेंट्स देते थे इन चीजों को लेकर। यही रीजन है कि ऑनलाइन ट्रेंड्स चलने लगे कि मैं johnny depp को सपोर्ट करता हूं, मैं amber heard को सपोर्ट करता हूं। ट्रायल के दौरान बहुत से मीम्स भी बनने लगे, सर्कुलेट होने लगे इन दोनों के खिलाफ। और सबसे बड़ा सवाल यहां पर, वर्डिक्ट क्या निकला, क्या जजमेंट दी कोर्ट ने यहां पर? पहली चीज तो ये चीज यूएस कोर्ट में हुई थी, तो यूके के कोर्ट में जज ने जजमेंट दी थी, यहां पर ज्यूरी ने जजमेंट दी थी। ज्यूरी ने कहा कि दोनों ने एक दूसरे के खिलाफ डिफेमेशन करी है। उन्होंने कहा कि johnny depp को 15 मिलियन डॉलर्स मिलने चाहिए in damages from Amber Heard. जो भी amber heard ने डिफेमेशन करी johnny depp के खिलाफ, उसको कॉम्पनसेट करने के लिए 15 मिलियन डॉलर मिलने चाहिए। और दूसरी तरफ amber heard को 2 मिलियन डॉलर मिलने चाहिए जो भी डिफेमेशन johnny depp ने amber heard की करी। बाद में एक यूएस का स्टेट लॉ है, वर्जीनिया स्टेट लॉ, उसने 15 मिलियन डॉलर की इस अवार्ड को 10.35 मिलियन डॉलर्स पर कर दिया। amber heard के लॉयर्स ने रिस्पॉन्स में कहा कि वो एब्सोल्युटली इस अमाउंट को पे नहीं कर सकती, उनके पास इतना पैसा नहीं है। और अगला स्टेप यहां पर होगा इस जजमेंट को अपील करना। इस जजमेंट के बाद दो तरीके के हैशटैग्स ऑनलाइन सर्कुलेट कर रहे थे। एक था मेन टू हैशटैग, जहां पर लोग कह रहे थे कि आदमी भी विक्टिम्स हो सकते हैं, यहां पर हमारे खिलाफ भी अब्यूज हो सकता है। ये एक ऑब्वियस रेफरेंस है मी टू हैशटैग को लेकर, जहां पर औरतों ने अपने खिलाफ हुए अब्यूज की स्टोरीज शेयर करी थी और इंडिकेशन ये था कि यहां पर ऐसा नहीं है कि औरतें ही हमेशा विक्टिम होती हैं। दूसरी तरफ इसके कॉन्ट्रास्ट में हैशटैग्स चल रहे थे, हैशटैग बिलीव ऑल वुमेन। बहुत से लोगों ने एक्चुअली में क्रिटिसाइज किया इस जजमेंट को यह कहते हुए कि ये Johnny Depp के फेवर में गया है, क्योंकि ऑनलाइन जो Social Media पर लोग मीम्स बना रहे थे, ट्रोलिंग करने लग रहे थे, जूरी उससे काफी इन्फ्लुएंस हुई है। तो बहुत से लोगों का काफी स्ट्रॉन्ग ओपिनियन रहा है इन दोनों चीजों को लेकर। एक तरफ लोग जो मेन टू में बहुत विश्वास करते हैं और एक तरफ लोग जो बिलीव ऑल वुमेन में काफी विश्वास रखते हैं। समझने वाली चीज यहां पर यह है दोस्तों, इस पोलराइजेशन की क्या जरूरत है। यह कोई बहुत कॉम्प्लेक्स फिलोसफी नहीं है, बल्कि कॉमन सेंस वाली बात है कि दोनों ही चीजें सही हैं। यह बात बिल्कुल सच है कि आदमी भी विक्टिम्स हो सकते हैं, आदमियों के खिलाफ भी डोमेस्टिक अब्यूज हो सकता है, और यह बात भी सच है कि औरतों के लिए आवाज उठाना काफी मुश्किल होता है। ज्यादातर अत्याचार औरतों के खिलाफ होता है, लेकिन ऐसे भी केसेस होते हैं जब औरतें झूठे केसेस फाइल करती हैं आदमियों के खिलाफ। सिंपल सी बात है कि हमें पहले से कोई जजमेंट नहीं रखनी चाहिए कि सारी औरतें ऐसे ही होती हैं, सारी औरतें फेक केसेस करती रहती हैं, या फिर सारे आदमी ऐसे ही होते हैं, ये सारे आदमी यही चीजें करते रहते हैं। बल्कि हर केस में हमें हर विक्टिम की साइड सुननी चाहिए, सीरियसली लेना चाहिए और फिर ही एक conclusion पर आना चाहिए। आया होगा और ऐसे ही और सोशियो कल्चरल इश्यूज पर वीडियोस देखने के लिए इस प्लेलिस्ट पर आप क्लिक कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।